नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे इस प्यारे से YouTube channel पर स्वागत है। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने Number System के काफ़ी सारे टॉपिक जैसे परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या और सम्मिश्र संख्या के ऊपर बात किए थे। आज हम इन्हीं से रिलेटेड कुछ टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और काल्पनिक संख्या और सम्मिश्र संख्या के ऊपर थोड़ा डिटेल में जानेंगे। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे विशुद्ध आवर्ती दशमलव किसको कहते हैं। विशुद्ध आवर्ती दशमलव किसको कहते हैं? इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं Pure Repeating Decimal या प्योर रेकरिंग डेसिमल भी इसको बोलते हैं। तो विशुद्ध आवर्ती दशमलव क्या होती है? तो देखिए, वैसी दशमलव संख्या जिसमें दशमलव के बाद के सारा अंक एक निश्चित क्रम में रिपीट करने लगे, उसे हम क्या बोलते हैं? विशुद्ध आवर्ती दशमलव बोलते हैं। जैसे <clears throat> 1.12345 ऐसे करके मान लीजिए कुछ मान लीजिए। आप देखिए इसके ऊपर लगा दिए रेकरिंग, इसके ऊपर क्या लगा दिए? रेकरिंग। रेकरिंग बोलिए या इसके ऊपर इसको बार बोलिए। इसका मतलब क्या होता है कि ये जितना भी अंक है सब क्या कर रहा है? रिपीट कर रहा है। सब क्या कर रहा है? रिपीट कर रहा है। तो अब देखिए दशमलव के बाद जितना भी अंक है एक निश्चित क्रम में क्या कर रही है? रिपीट कर रही है। क्या कर रही है? निश्चित क्रम में रिपीट कर रही है। तो ऐसा दशमलव संख्या को हम लोग क्या बोलते हैं? विशुद्ध आवर्ती दशमलव बोलते हैं। मतलब कि ऐसा दशमलव संख्या जिसमें दशमलव के बाद के सारा अंक एक निश्चित क्रम में रिपीट करने लगे, उसे हम विशुद्ध आवर्ती दशमलव कहते हैं। अब इस विशुद्ध आवर्ती दशमलव को हम भिन्न में कैसे बदलेंगे? जो विशुद्ध आवर्ती दशमलव होती है उसको मान लीजिए भिन्न में बदलना है, मतलब फ्रैक्शन में बदलना है, तो कैसे बदलेंगे? देखिए कि एग्जाम्पल लेके समझते हैं। जैसे मान लीजिए 0.4 के ऊपर क्या है? रेकरिंग है। इसका मतलब क्या होता है हम बता दिए हैं, रेकरिंग बोलिए चाहे बार बोलिए, इसका मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ रिपीट कर रहा है, कोई चीज़ क्या है? रिपीट कर रहा है। इसका मतलब 4 बार बार रिपीट कर रहा है। तो ये क्या आपका विशुद्ध आवर्ती दशमलव। कैसे? क्योंकि दशमलव के बाद जो अंक है क्या है? रिपीट कर रहा है। क्या कर रहा है? दशमलव के बाद जितना भी अंक है सब क्या है? रिपीट कर रहा है। यहाँ पर एक ही अंक है इसलिए रिपीट एक बार कर रहा है।
मान लीजिए ऐसे रहता है 0.45, उसके ऊपर में रेकरिंग या बार बोलिए, यहाँ पर क्या 4 5 रिपीट कर रहा है, यहाँ 2 अंक रिपीट कर रहा है। ये सब क्या आपका विशुद्ध आवर्ती दशमलव की एग्जाम्पल है। अब इसको मान लीजिए भिन्न में बदलना है तो कैसे बदलेंगे, तो देखिए भिन्न में बदलने के लिए इसको क्या करेंगे हम, एक ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे। एक छोटा सा ट्रिक है, इसमें क्या करना है हमको, देखिए जो अंक रिपीट कर रहा है उसको हम ऊपर में लिख दीजिए और नीचे में क्या कीजिए कि जितना अंक रिपीट कर रहा है उसके लिए उतना 9 लिख दीजिए। कितना अंक यहाँ रिपीट कर रहा है, एक अंक रिपीट कर रहा है, तो यहाँ एक 9 लिख दीजिए। ये देखिए भिन्न में आपका बदल गया, भिन्न में बदल गया। समझ में आया? एक एग्जाम्पल और देखते हैं। जैसे मान लीजिए क्या 0.45 है, इसको बदलना है भिन्न में, तो कैसे बदलेंगे, तो देखिए जो दशमलव के बाद जितना भी अंक है उसको आप ऊपर में लिख लीजिए। तो क्या है 4 5 45, इसको हम लिख लिए। अब हम नीचे में क्या लिखते हैं कि जितना भी अंक रिपीट करता है, जितना भी अंक रिपीट करेगा उसके लिए क्या लिखते हैं, 9 लिखेंगे। क्या लिखेंगे, अगर एक अंक रिपीट करेगा तो एक 9 लिखेंगे, दो अंक रिपीट करेगा तो 2 9 लिखेंगे। तो यहाँ कितना अंक रिपीट कर रहा है, 2 अंक रिपीट कर रहा है, 4 भी रिपीट कर रहा है, 5 भी रिपीट कर रहा है, तो 4 के लिए एक 9, 5 के लिए एक 9। ठीक, अब इसको देखिए कट रहा है तो काटिए, नहीं कट रहा है छोड़ दीजिए, कटेगा। देखिए 3 से काट लीजिए, 15 बार में कटेगा, ये 33 बार में, फिर काटिए 3 5 15, ये कितना बार में कटेगा, 11 बार में। इसका कितना हो गया 5/11, मतलब 5/11। ये क्या हुआ, भिन्न में बदल गया, भिन्न में बदल गया। ठीक, अब हम लोग बात करेंगे मिश्र आवर्ती दशमलव। मिश्र आवर्ती दशमलव, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, Mixed Repeating Decimal, या क्या बोलते हैं इसी को, मिक्स्ड रेकरिंग डेसिमल। क्या, मिक्स्ड रेकरिंग डेसिमल। तो मिश्र आवर्ती दशमलव, इसको हम लोग मिश्रित आवर्ती दशमलव भी बोल सकते हैं। जो मिश्र आवर्ती दशमलव है इसको हम मिश्रित आवर्ती दशमलव भी बोल सकते हैं। बात है कि मिश्र बोलिए चाहे मिश्रित बोलिए, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मिक्स्ड रिपीटिंग डेसिमल या मिक्स्ड रेकरिंग डेसिमल। अब बात करेंगे ये होता क्या है, तो देखिए ऐसा दशमलव संख्या जिसमें दशमलव के बाद कुछ अंक ही रिपीट करने लगे, कुछ खास अंक ही रिपीट करने लगे। मतलब कि वैसा दशमलव संख्या जिसमें दशमलव के बाद कुछ खास अंकों की ही पुनरावृत्ति हो, मतलब सारा अंक रिपीट ना करे, मतलब सारा अंक इसमें रिपीट नहीं करे। जैसे इससे पीछे हम क्या बात किए थे, विशुद्ध आवर्ती दशमलव। तो विशुद्ध आवर्ती दशमलव में क्या था कि वैसा दशमलव संख्या जिसमें दशमलव के बाद सारा अंक एक निश्चित क्रम में रिपीट करने लगा था। लेकिन यहाँ पर ही क्या आपका मिश्र आवर्ती दशमलव में आपका दशमलव के बाद सारा अंक रिपीट नहीं करेगा, कुछ खास अंक ही रिपीट करेगा। जैसे देखिए मान लीजिए 0.46, इसके माथा पर लिख दिए हम रेकरिंग। क्या लिख दिए? रेकरिंग बोलिए चाहे बार बोलिए। इसका मतलब क्या होता है, 6 बार बार रिपीट कर रहा है, अब 4 रिपीट नहीं कर रहा है। तो अब देखिए दशमलव के बाद जो दो अंक है, एक अंक है 4, एक अंक है 6, दोनों आपका रिपीट नहीं कर रहा, सिर्फ 6 रिपीट कर रहा है, सिर्फ आपका 6 रिपीट कर रहा है, दोनों आपका रिपीट नहीं कर रहा। तो इसमें क्या हो रहा है, कुछ खास अंक ही रिपीट कर रहा है, कुछ खास अंक। वह खास अंक कौन है? 6 है। कौन है खास अंक? 6 है। अब हम बात करेंगे इसको भिन्न में कैसे बदलेंगे, इसको फ्रैक्शन में कैसे बदलेंगे। तो इसको भी बनाने का एक ट्रिक है छोटा सा। इसमें क्या करेंगे हम, देखिए जो दशमलव के बाद जितना भी आपका अंक है, दशमलव के बाद जो जितना भी अंक या जो संख्या बोलिए, सबको क्या करेंगे ऊपर हम लिख लेंगे। कितना है 46 46, इसको लिख दिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे कौन सा अंक रिपीट नहीं कर रहा है। अब हम देखेंगे कि कौन सा अंक रिपीट नहीं कर रहा है। तो जो अंक रिपीट नहीं करेगा, जो अंक रिपीट नहीं करेगा उसको हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। इसके साथ क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो 4 रिपीट नहीं कर रहा था इसलिए 4 को हम क्या किए, माइनस किए, इसलिए 4 को हम क्या किए, माइनस किए। अब देखिए मतलब जितना अंक रिपीट करेगा, जितना अंक रिपीट करेगा उसके लिए क्या लिखेंगे हम, 9 लिखेंगे। क्या लिखेंगे, 9 लिखेंगे, मतलब कि 9 लिखेंगे। जितना भी अंक आपका रिपीट करेगा उसके लिए हम क्या लिखेंगे, 9 लिखेंगे। तो 6 क्या कितना बार रिपीट कर रहा है, एक बार रिपीट कर रहा है। यहाँ 6 कितना बार रिपीट कर रहा है, एक बार रिपीट कर रहा है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, एक 9 लिखेंगे। क्या लिखेंगे, 9 लिखेंगे। मतलब कि जितना अंक रिपीट करेगा आपका उसके लिए क्या लिखेंगे, 9 लिखेंगे। अगर यहाँ 2 अंक रिपीट करता है तो 2 को 9 लिखते हैं, अगर 3 अंक रिपीट करता है तो 3 को 9 लिखते हैं। मतलब जितना अंक आपका रिपीट करेगा उसके लिए क्या लिखेंगे, 9 लिखेंगे। क्या लिखेंगे, 9 लिखेंगे। अब देखिए जो अंक रिपीट नहीं कर रहा, कौन अंक रिपीट नहीं कर रहा, 4 जो है आपका, 4 जो है रिपीट नहीं कर रहा। तो जो अंक आपका रिपीट नहीं करेगा उसके लिए हम क्या लिखेंगे, 0 लिखेंगे। क्या लिखेंगे, 0 लिखेंगे। अब इसको सॉल्व कीजिए, 46 में से 4 जाएगा तो क्या बचेगा, 42 और 90 का 90। अब इसको काटिए, 6 का टेबल से काटिए, 6 7 जा 42, अब 15 बाद में कट जाएगा 90, तो क्या हो गया 7/15।
तो आपको समझ में आ गया इसको कैसे हम बदलते हैं भिन्न में। अब हम बात करेंगे काल्पनिक संख्या। तो काल्पनिक संख्या क्या होती है? तो जैसे आपको हम पिछले वीडियो लेक्चर में बता चुके हैं कि काल्पनिक संख्या क्या होती है, कि वैसी संख्या जो वास्तविक नहीं है और जिसे हम संख्या रेखा पर दर्शा नहीं सकते, उसको हम क्या बोलते हैं? काल्पनिक संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? काल्पनिक संख्या बोलते हैं। जैसे देखिए, काल्पनिक संख्या को पहले जान लेते हैं इंग्लिश में क्या बोलते हैं, बताए भी थे पिछले वीडियो लेक्चर में। काल्पनिक संख्या जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Imaginary Number. क्या बोलते हैं? Imaginary Number बोलते हैं। तो काल्पनिक संख्या क्या थी आपको बताए थे हम कि वैसी संख्या जो वास्तविक नहीं है, जो वास्तविक नहीं है और जिसको हम लोग संख्या रेखा पे, मतलब ये नंबर लाइन है, इस पे हम इसको दर्शा नहीं सकते, उसको हम क्या बोलते हैं? काल्पनिक संख्या बोलते हैं। जैसे आपका √(-2), √(-3), ये सब का सब क्या आपका काल्पनिक संख्या है। ये सब का सब आपका क्या है? काल्पनिक संख्या है। अब हम बात करेंगे काल्पनिक संख्या जो है इसको सॉल्व कैसे करते हैं। ये जो √(-2) है, ये -2 है, इसको हम बाहर कैसे निकालेंगे? ये जो 2 को हम बाहर कैसे निकालेंगे, मतलब इसको सॉल्व कैसे करेंगे? 2 को बाहर कैसे निकालेंगे, रूट से बाहर कैसे निकालेंगे, 3 को कैसे बाहर निकालेंगे, ये सब हम देखते हैं। तो देखिए, इसको सॉल्व करने के लिए, मतलब इसको समझने के लिए सबसे पहले हम जानना पड़ेगा हमको कि iota क्या है। iota क्या है? पिछले वीडियो लेक्चर में ऐसे बता चुके हैं कि iota आपका एक ग्रीक लेटर है। क्या है? एक ग्रीक लेटर है, जिसको सबसे पहले किन्होंने इंट्रोड्यूस किया था? यूलर ने। किन्होंने इंट्रोड्यूस किया था? यूलर ने। तो पहले उसके बारे में और हम डिटेल से जान लेते हैं, फिर इसको हम बताएंगे कि कैसे इसको हम सॉल्व करते हैं। तो आइए देखते हैं। देखिए, बहुत पहले क्या होता था, जो द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण जानते हैं ना, जिसका मैक्सिमम पावर क्या हो, जो वेरिएबल जो होता है चर, जिसका मैक्सिमम पावर कितना हो, 2 हो, उसको क्या बोलते हैं? द्विघात समीकरण बोलते हैं। ऐसे द्विघात समीकरण क्या होता है, इसमें हम बात करेंगे आगे आने वाले वीडियो लेक्चर में। फिलहाल अभी आप इतना समझ लीजिए कि द्विघात समीकरण किसको बोलते हैं, कि वैसा समीकरण जिसका मैक्सिमम पावर क्या हो वेरिएबल का, वेरिएबल मतलब जो चर, वेरिएबल मतलब जो चर, जिसका वैल्यू क्या होता है वेरी करता है, जिसका वैल्यू क्या होता है वो वेरी करता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? वेरिएबल बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चर बोलते हैं। तो देखिए, पहले का जो मैथमेटिशियन थे वह x² + 1 = 0, जो इस तरह का द्विघात समीकरण होता था उसको सॉल्व नहीं कर पाते थे, उसको सॉल्व नहीं कर पाते थे। तो एक मैथमेटिशियन आया जिनका नाम था फ्रेडरिक गॉस। क्या नाम था? Frederick Gauss. Frederick FRI EDRICH, Friedrich Gauss, GAUS, Friedrich Gauss। ये क्या बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे। इन्होंने क्या किया, इसको सोल्व करने के लिए सबसे पहले क्या किया, एक्स स्क्वायर बराबर ये +1 है, उधर जाएगा तो क्या बचेगा, -1। अब क्या हुआ, जैसे हम पता ही है जो स्क्वायर है इधर जाता है तो क्या होता है, इक्वल टू का साइन के अगर उस साइड जाएगा तो स्क्वायर क्या होगा, इधर जाएगा तो स्क्वायर रूट में चढ़ेगा, है ना। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये -1 है तो क्या हो जाएगा, रूट चढ़ जाएगा, ठीक। और यहाँ क्या होता है, प्लस में भी आता है और माइनस में आता है, पता है आपको। तो क्या हुआ, फिर से बताते हैं आपको कि बहुत पहले क्या होता था, जो इस तरह द्विघात समीकरण होता था, द्विघात समीकरण इसको सॉल्व नहीं किया जाता था। बहुत पहले मैथमेटिशियन लोग मानते थे कि इसको सॉल्व नहीं किया जा सकता है, जो इस तरह का द्विघात समीकरण है इसको सॉल्व नहीं किया जा सकता है। फिर क्या हुआ, आगे चल के धीरे धीरे एक मैथमेटिशियन आया, स्विस मैथमेटिशियन, जिनका नाम था क्या, Leonhard Euler. Leonhard Euler, क्या नाम था, लियोनहार्ड यूलर। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसे इस तरह सॉल्व किया, x का x बराबर का बराबर, प्लस माइनस का प्लस माइनस, और ये जो रूट ओवर -1 है इसके बदले उन्होंने क्या लिखा है, iota लिखा। क्या लिखा, iota लिखा है, जो कि क्या है, ग्रीक लेटर है ना। क्या है, ग्रीक लेटर है। क्या है, ग्रीक लेटर है। क्या है आपका, ग्रीक लेटर है। क्या है आपका, ग्रीक लेटर है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि iota का वैल्यू कितना हो गया, रूट ओवर -1। iota का वैल्यू कितना हो गया, रूट ओवर -1 हो गया। अब हम देखिए, आपको हम बताए थे कि जो काल्पनिक संख्या क्या होती है, जो रूट ओवर -2 के फॉर्म में हो, रूट ओवर -3 के फॉर्म में हो। और हम बताए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए पहले हम बताइए सबको जान लेंगे, उसके बाद बताएंगे सॉल्व कैसे करेंगे। तो हम जान लिए क्या होता है ये सब। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तब देखिए जो माइनस रूट ओवर -2 है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, रूट ओवर 2 into root over -1 लिख सकते हैं कि नहीं। अब देखिए √2 का √2 और गुना का गुना और रूट ओवर -1 के बदले क्या लिख सकते हैं हम लोग, iota. क्या लिख सकते हैं, iota. क्या लिख सकते हैं, iota. क्या लिख सकते हैं हम लोग, iota. अब क्या हो गया, √2 iota. क्या हो गया, √2 आई। इसका मतलब क्या हो गया ये √2 आई। देखिए ना कैसे सॉल्व किए इसको, ऐसे इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। रूट ओवर -3 है, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, root over 3 into root over -1, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यही चीज़ आ जाएगा, है ना। अब देखिए √3 का √3 और रूट ओवर -1 के बदले क्या लिख सकते हैं, iota, क्योंकि iota का वैल्यू कितना होता है, रूट ओवर -1 होता है, इसलिए इसको क्या लिख सकते हैं, √3i लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, √3i हम लोग इसको लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ से iota का जो कॉन्सेप्ट आया, कहाँ से आया, यहाँ से iota का कॉन्सेप्ट आया। अब देखिए हम iota के बारे में आज भी चीज़ जान लेते हैं। देखिए iota बराबर क्या होता है, रूट ओवर -1, ठीक, और iota स्क्वायर बराबर क्या होता है, -1 होता है, ठीक, और iota क्यूब बराबर क्या होता है, -i होता है। ये सब वैल्यू आप कुछ याद कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा, नहीं तो हम बता देते हैं कैसे निकाला जाएगा। देखिए iota क्यूब का वैल्यू कितना है, -i है। कैसे, देखिए iota क्यूब को हम क्या लिख सकते हैं, आई का स्क्वायर और आई लिख सकते हैं कि नहीं। iota क्यूब को हम लोग मतलब आई का पावर 3 जो है, आई क्यूब है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, आई का स्क्वायर गुना आई लिख सकते हैं कि नहीं। यहाँ कुछ नहीं तो माथा पे कितना है, एक है, कुछ नहीं तो माथा में क्या है, एक है। तो देखिए जब बेस सेम हो, जब बेस सेम हो मतलब आधार सेम हो और गुना में हो तो पावर क्या होता है, जुट जाता है। पावर क्या होता है, जुट जाता है। इसका मतलब 2 वाले कितना हुआ, 3 हो जाएगा, मतलब वही तो चीज़ है, सेम चीज़ है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, हाँ लिख सकते हैं। अब देखिए जो आपका iota स्क्वायर है इसका वैल्यू कितना होता है, -1 इंटू का इंटू आई, आई का आई, तो -1 को गुना करेंगे आई से क्या आएगा, -आई होगा ना, इसलिए आई क्यू का वैल्यू कितना होता है, -आई होता है। कितना होता है, -आई होता है। जैसे मान लीजिए आपको निकालने बोलेगा आई का पावर 4 का वैल्यू कितना होगा, तो आई का पावर 4 का वैल्यू कितना होता है, 1 होता है। कितना होता है, 1। कैसे देख लीजिए, जैसे मान लीजिए आई का पावर 4 को हम क्या लिख सकते हैं, आई का स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं। आई का पावर 4 को हम क्या लिख सकते हैं, आई का स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं। अब देखिए आई का स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है, -1 होता है, ठीक, आई स्क्वायर का स्क्वायर, तो -1 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, -1 का स्क्वायर मतलब क्या, -1 गुना -1, तो 1 को 1 से गुना करेंगे तो 1 आएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, इसलिए आई का पावर 4 का वैल्यू कितना होता है, 1 होता है। अब मान लीजिए सही बोलेगा कि आपको आई का पावर 5 का वैल्यू कितना होगा, आई का पावर 6 का वैल्यू कितना होगा, आई का पावर 7 का वैल्यू कितना होगा, तो इसके लिए एक ट्रिक बताते हैं कैसे निकालना। देखिए जैसे मान लीजिए आपको निकालने बोलेगा आई का पावर 6 का वैल्यू कितना होगा, आई का पावर 6 का वैल्यू कितना होगा, तो कुछ मत कीजिए, जितना भी आपका पावर रहेगा ना उसको 4 से क्या कीजिए, डिवाइड कर दीजिए। क्या करेंगे, 4 से डिवाइड कर देंगे, जो शेषफल आएगा, जो रिमाइंडर आएगा उसी के अनुसार हम इसको बनाएंगे, सॉल्व करेंगे। जैसे देखिए आई का पावर 6 है, इसको क्या कीजिए, जो 6 है, जो आपका 6 है, इसको 4 से क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए। देखिए तो क्या होगा, 4 1 जा 4, 6 में 4 गया 2, 6 में 4 गया 2, तो कितना आया रिमाइंडर, कितना आया मेरा, शेषफल कितना आया मेरा, 2 आया। तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, आई के पावर कितना लिख देंगे, 2 लिख देंगे, आई के पावर कितना लिख देंगे, 2 लिख देंगे। अब देखिए हमको आई का पावर 2 का वैल्यू तो पता है, आई का पावर 2 का वैल्यू कितना होता है, -1, तो यहाँ क्या हो जाएगा, -1 हो जाएगा। आया समझ में।
देखिए हम 4 से ही डिवाइड क्यों कर रहे हैं, देखिए हम जानते हैं कि आई के पावर 4 का वैल्यू कितना होता है, 1 होता है। इसी से एक ट्रिक निकाल ली हम। देखिए कैसे, जैसे आई का पावर 6 है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, आई का पावर 4 इंटू आई का पावर 2 लिख सकते हैं कि नहीं। दोनों का बेस सेम है तो पावर जुट जाएगा, बात एक ही है। अब देखिए आई का पावर 4 का वैल्यू कितना होता है, 1 होता है, इंटू आई का स्क्वायर, आई स्क्वायर। अब आई स्क्वायर को 1 से गुना करेंगे तो क्या होगा, आई स्क्वायर होगा, और आई स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है, -1। देखिए वही चीज़ आए कि नहीं, तो वहीं से हम ट्रिक निकाल ली है। कितना भी पावर का निकालने बोले, आई का पावर 10, आई का पावर 12, आई का पावर 15, किसी का भी निकालने बोले, कुछ नहीं करना है, आपको 4 से डिवाइड करना है और जितना भी आपका आएगा शेषफल या रिमाइंडर जो बोलना है बोलिए, उसको क्या करेंगे, बैठा देंगे और उसका वैल्यू हम लिख देंगे। तो आपको सिर्फ 3 वैल्यू याद करके रखना है। क्या क्या, आई का वैल्यू क्या होता है, √±1, आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, -1, और आई क्यू का वैल्यू क्या होता है, -आई, और आई का पावर 4 का वैल्यू कितना होता है, 1। इसको बस खाली याद रखिए, बाकी सब निकाल लीजिएगा, सब क्या होगा आप निकाल लीजिएगा। तो हम काल्पनिक संख्या के बारे में भी जान गए डिटेल से। अब हम डिटेल से सम्मिश्र संख्या के ऊपर बात करेंगे, मतलब कि Complex Number के ऊपर। देखिए Complex Number के बारे में बात करते हैं पहले हम। तो पहले हम जान लेते हैं Complex Number क्या होता है। तो Complex Number क्या होता है इसे हम पिछले वीडियो लेक्चर में आपको बता चुके हैं, लेकिन फिर से आपको एक बार बता देते हैं Complex Number के बारे में। तो Complex Number जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, सम्मिश्र संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सम्मिश्र संख्या बोलते हैं। तो सम्मिश्र संख्या क्या होती है, देखिए सम्मिश्र संख्या मतलब Complex Number वैसी संख्या है जिसमें क्या होता है, रियल नंबर भी आएगा मतलब वास्तविक संख्या भी आएगा, आपका काल्पनिक संख्या मतलब Imaginary Number भी आएगा। मतलब कि वास्तविक संख्या और काल्पनिक संख्या से मिलकर क्या बनता है, आपका Complex Number बनता है। अब देखिए Complex Number का फॉर्म कैसा होता है, तो देखिए इसको हम डिनोट करते हैं जेड से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, जेड से। और इसका फॉर्म क्या होता है, x plus I Y बोलिए, चाहे a plus I B भी इसको हम बोल सकते हैं। तो Complex Number जो आपका x plus I Y का फॉर्म में रहता है या a plus I B, बात एक ही है, है ना। x की जगह हम a लिख दिए हैं, y की जगह b लिख दिए हैं, बात आपका एक ही है। अब हम बात करेंगे कि x को क्या बोलते हैं, y को क्या बोलते हैं। तो देखिए x और y क्या है यहाँ पर, x और y क्या आपका रियल नंबर है। क्या है, रियल नंबर। रियल नंबर मतलब कि वास्तविक संख्या है। क्या है, वास्तविक संख्या। x और y क्या आपका रियल नंबर है, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, वास्तविक संख्या बोलते हैं। अब देखिए जो आपका x है जिसमें iota नहीं है वो क्या है, रियल पार्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, real part of complex number बोलते हैं। x क्या आपका जो है, x जो आपका है real part of complex number है, real part of complex number.
Real part of complex number है। जिसमें iota नहीं है उसको क्या बोलते हैं, real part of complex number. इसको ऐसे डिनोट कर सकते हैं real part of complex number को REZ, है ना। और जो y जो है आपका, जो iota के साथ है, है ना, y जो है वो क्या आपका, जो iota के साथ है उसको क्या बोलेंगे हम लोग, कॉम्प्लेक्स। उसको हम क्या बोलेंगे, imaginary part of complex number, imaginary part of complex number. इसको डिनोट ऐसे कर सकते हैं, इमेजिनरी पार्ट ऑफ z, है ना। तो समझ गए हैं कि जिसमें iota नहीं है, मतलब कि जो x हो गया आपका क्या हो गया, रियल पार्ट हो गया, मतलब इसमें iota नहीं है, जिसमें iota नहीं रहेगा वो रियल पार्ट हो गया। और y क्या आपका इमेजिनरी पार्ट है, मतलब जिसमें iota रहेगा वो क्या हो जाएगा आपका, इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा। आ गया समझ में। अब हम बात करेंगे प्योरली रियल किसको बोलते हैं और प्योरली इमेजिनरी किसको बोलते हैं। तो देखिए प्योरली रियल किसको बोलते हैं, पहले जान लेते हैं प्योरली रियल किसको बोलते हैं, फिर जान लेंगे प्योरली इमेजिनरी किसको बोलते हैं। तो देखिए Complex Number का फॉर्म क्या था, z बराबर x plus I y, ठीक। तो प्योर का मतलब क्या होता है, प्योर का मतलब क्या होता है, शुद्ध। प्योर का मतलब क्या होता है, शुद्ध। तो प्योरली रियल का मतलब क्या हो गया कि पूरा रियल होना चाहिए, शुद्ध रियल होना चाहिए, मतलब उसमें इमेजिनरी पार्ट नहीं होना चाहिए, मतलब उसमें काल्पनिक जो पार्ट है उसमें नहीं होना चाहिए। प्योर क्या रियल होना चाहिए, प्योर क्या होना चाहिए, रियल होना चाहिए। मतलब सिर्फ उसमें क्या रहेगा आपका, रियल पार्ट रहेगा। क्या रहेगा, सिर्फ रियल पार्ट रहेगा, मतलब सिर्फ आपका एक्स वाला रहेगा और ये वाला पार्ट क्या रहेगा आपका, जीरो रहेगा। मतलब आपका सिर्फ इसमें बिना iota वाला पार्ट रहेगा और iota वाला पार्ट क्या रहेगा, जीरो रहेगा। जैसे एग्जाम्पल देख लीजिए, 2 3 4, ये सब देखिए सबका सब क्या है, प्योरली रियल है, सबका सब क्या है, प्योरली रियल है। इसमें देखिए कहीं भी आपका, कहीं भी 2 में देखिए, 3 में देखिए, 4 में देखिए, कहीं भी आपका iota दिख रहा है, कहीं भी iota नहीं दिख रहा है। इसका मतलब क्या है, ये प्योरली रियल है, प्योरली रियल है। इसका मतलब यहाँ पर ये आपका जो इमेजिनरी पार्ट है जीरो है, मतलब कि इसको ऐसे लिख सकते हैं 2 + 0 iota लिख सकते हैं हम, लिख सकते हैं कि नहीं। यहाँ क्या आपका ये रियल पार्ट हो गया और ये क्या हो गया आपका इमेजिनरी पार्ट हो गया। इसमें इमेजिनरी पार्ट आपका जीरो है और रियल पार्ट कुछ ना कुछ है। अब हम बात करते हैं प्योरली इमेजिनरी, प्योरली इमेजिनरी। तो प्योरली इमेजिनरी में क्या होगा कि आपका रियल पार्ट जीरो होगा। इसमें क्या होगा, आपका रियल पार्ट जीरो होगा। इसमें क्या था, इमेजिनरी पार्ट जीरो था। देखिए जैसे आपका Complex Number का फॉर्म क्या है, z बराबर x plus I y है, तो इसमें आपका क्या होगा, रियल पार्ट जीरो होगा। मतलब कि x वाला पार्ट क्या है, जो x वाला पार्ट है वो आपका जीरो रहेगा और iota वाला पार्ट कुछ ना कुछ होगा। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल ले लेते हैं, 3 iota, 4 iota, ये सबका प्योरली इमेजिनरी है। क्या है? Purely imaginary. इसमें आप देखिए कहीं भी आपका रियल पार्ट दिख रहा है, कहीं भी रियल पार्ट नहीं दिख रहा है, मतलब रियल पार्ट आपका क्या है? जीरो है। क्या है? जीरो है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, 0 + 3 iota लिख सकते हैं, इसको 0 + 4 iota लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं? क्योंकि रियल पार्ट क्या आपका जीरो है, यहाँ भी क्या आपका रियल पार्ट जीरो है। तो आप समझिए प्योरली रियल क्या होता है और प्योरली इमेजिनरी क्या होता है। आज के लिए इतना ही, आप मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।